गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज हम पुनरावृत्ति करेंगे गृह शिल्प कक्षा आठ के पाठ उपचार, प्राथमिक उपचार। आइए बच्चों शुरू करते हैं। प्राथमिक उपचार क्या है? प्रा, प्रकृति ने हमारे शरीर की सुरक्षा की समुचित व्यवस्था का प्रबंध किया है। फिर भी जीवन में कब कौन सी दुर्घटना हो जाए कहा नहीं जा सकता। जलना, हड्डी का टूटना, लू लगना, बुखार आना आदि में लापरवाही बरतने से रोग गंभीर रूप ले सकता है। अतः हम सभी को प्राथमिक उपचार के विषय में ज्ञान होना आवश्यक है। डॉक्टर के आने से पूर्व की जाने वाली सेवा को हम प्राथमिक उपचार फर्स्ट एड कहते हैं। प्राथमिक उपचार की सुविधा के लिए हम प्राथमिक चिकित्सक पेटी, पेटिका को बनाते हैं। इस पेटिका में कुछ वस्तुएँ एवं औषधियाँ होती हैं, जिनमें से कुछ बाजार की एवं कुछ घरेलू सामग्री से बनी औषधियाँ रखी जाती हैं। प्राथमिक चिकित्सा के बारे में जानकारी होने पर हम दूसरों के साथ साथ स्वयं का भी उपचार कर सकते हैं या घायल घायल या बीमार व्यक्ति की वास्तविक चिकित्सा को चिकित्सक ही करता है, पर प्राथमिक चिकित्सा चिकित्सक के देखने के पूर्व तुरंत पहुंचाई जाने वाली सहायता है, ताकि व्यक्ति की दशा अधिक बिगड़ने ना पाए। इस प्रकार हमने जाना कि किसी भी घायल या बीमार व्यक्ति को अस्पताल पहुँचाने से पहले उसकी जान बचाने के लिए हम जो कुछ भी उसकी सहायता कर सकते हैं उसे प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। प्राथमिक चिकित्सा के लिए प्राथमिक उपचार पेटिका का होना अति आवश्यक है। हर घर, ऑफिस या विद्यालय में उपचार पेटिका होनी चाहिए, जिसमें प्राथमिक चिकित्सा से संबंधित सामग्री जैसे पट्टियाँ, बैंडेड, कैंची, antiseptic, lotion, cream, thermometer, balm, Electral आदि होना चाहिए।
तीव्र ज्वर सामान्य रूप से एक स्वस्थ व्यक्ति का औसतन तापमान अंठानवे दशमलव चालीस फ़ारेनहाइट रहता है। जब किसी व्यक्ति के शरीर का तापमान अंठानवे दशमलव चालीस फ़ारेनहाइट से अधिक हो जाता है, उसे ज्वर होता है। अंठानवे दशमलव चालीस से एक हज़ार फ़ारेनहाइट तक का, तक रोगी लगभग सामान्य सा रहता है, किंतु इससे अधिक ज्वर होने पर रोगी में बेचैनी बढ़ जाती है और वह अधिक कमजोरी महसूस करता है। सामान्य रूप से ज्वर में चार चार घंटे बाद शरीर का ताप थर्मामीटर से लेकर नोट किया जाता है, परंतु तीव्र ज्वर की स्थिति में दो दो घंटे बाद तापक्रम की सारणी बनानी चाहिए। उदाहरण के लिए यदि रोगी का हर दो घंटे बाद ताप लेना है तो सुबह छः बजे, आठ बजे, दस बजे, बारह बजे ताप लें और उसकी तालिका अंकित कर लें। तीव्र ज्वर से पीड़ित व्यक्ति की देखभाल निम्नलिखित प्रकार से करनी चाहिए। नंबर एक, रोगी को हल्का एवं सुपाच्य भोजन दें, जैसे खिचड़ी, दूध, साबूदाना, फल आदि। रोगी रोगी का लगातार सावधानी पूर्वक ध्यान रखना चाहिए। उसे हल्के कपड़े पहनाइए और स्नान के इस स्थान पर गीले कपड़ों से शरीर भली भांति पोंछकर स्वच्छ रखें। यदि ज्वर अत्यधिक है किंतु पैर ठंडे हैं तो ऐसी स्थिति में उसके पैरों को गर्म रखने के लिए गर्म पानी की बोतल रखनी चाहिए। यदि तापमान एक हज़ार दस फ़ारेनहाइट से अधिक हो तो शरीर को गीले वस्त्र से पोंछना चाहिए। यदि तापमान एक हज़ार तीस से एक हज़ार चालीस फ़ारेनहाइट हो तो हो, हो गया है तो सिर पर ठंडे पानी की पट्टी रखनी चाहिए। यदि ज्वर कम ना हो रहा हो तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। लू लगना अधिकतर देर तक कड़ी धूप में तथा गर्म हवा में रहने से लू लग जाती है। लू लगने पर निम्नलिखित लक्षण प्रकट होते हैं।
नंबर एक, रोगी को बेचैनी होती है एवं शरीर का तापमान बहुत बढ़ जाता है। नंबर दो, चक्कर आता है, शरीर में पीड़ा होती है, रोगी की सांस ले, रोगी को सांस लेने में कठिनाई होती है, प्यास अधिक लगती है, चेहरे, चेहरा लाल हो जाता है, कभी कभी रोगी अचेत हो हो जाता है। उपचार देखते हैं बच्चों, क्या उपचार कर सकते हैं। रोगी को ठंडे और छायादार स्थान पर ले जाना चाहिए, उसके कपड़े ढीले कर देने चाहिए या यथासंभव कपड़े उतार देने चाहिए। सिर तथा गर्दन को ठंडे पानी से धोना चाहिए और या वहाँ पर बर्फ मिलनी चाहिए, मलनी चाहिए। रोगी को पीने के लिए ठंडा पानी देना चाहिए, कोई उत्तेजक पदार्थ नहीं देना चाहिए। कच्चे, भुने अथवा उबले हुए आम को मसल कर उसमें नमक, भुना जीरा मिलाकर पना बना लें। छः पना मिलाने से रो, पना पना पिलाने से रोगी को लू के प्रभाव से राहत मिलती है। पुदीने का पानी पिलाने से भी ला, लाभ मिलता है। बारीक पिसी प्याज या आ, आम रोगी की हथेली और तालू पर मलें। लू लगने से बचने के लिए कुछ सावधानियाँ भी बरतनी चाहिए। कभी घर से खाली पेट ना निकलें, खूब पानी पीकर ही बाहर निकलें। आम का पना पिएं, खाने में कच्ची प्याज का प्रयोग करें, बाहर निकलने पर सिर व कान ढक लें। झुलसना, जलना या झुलसना। आग की लपट से, किसी गर्म धातु से, रासायनिक पदार्थों से, तेजाब से, बिजली की धारा करंट से पीड़ से पीड़ित होना जल जलना कहलाता है। भाप या गर्म तरल पदार्थों से, गर्म दूध से, चाय से, उबले पानी, गर्म तेज या घी से जलना झुलसना कहलाता है। इन दोनों स्थितियों के परिणाम एवं उपचार एक ही से होते हैं। जलने की मात्रा एवं गंभीरता के में अंतर होता है। यदि व्यक्ति के शरीर के दो तिहाई भाग की त्वचा जल जाती है तो उसे अत्यधिक चिंताजनक तो वह अत्यधिक चिंताजनक है। गंभीर रूप से जलने से शरीर के आंतरिक अवयव बुरी तरह से प्रभावित हो जाते हैं और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। लक्षण: त्वचा पर लाल, त्वचा का लाल हो जाना या फफोले पड़ जाना, कपड़े का त्वचा से चिपक जाना, अधिक जलने से रोगी को सदमा हो जाना, जैसे चेहरे का पीला पड़ जाना, ठंड लगना, धड़कन बढ़ जाना। यदि ऐसे रोगी का शीघ्र उपचार नहीं किया जाता है तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। वस्त्रों में आग लग जाने पर उपचार। यदि खाना बनाते समय या किसी अन्य कारण से कपड़ों में आग लग, लगती है तो रोगी को तुरंत कंबल से ढककर ज़मीन पर लुटा, लुढ़काना चाहिए, किंतु उसका मुँह खुला रहने देना चाहिए। जले हुए स्थान को बर्फ़ से धोएँ। यदि बर्फ़ उपलब्ध ना हो तो सामान्य ठंडे पानी से धोएँ। रोगी के कपड़े, जूते आदि उतार लेने चाहिए। यदि नहीं उतार सकें तो जूतों को काट देना चाहिए। रोगी को उठाकर एकांत स्थान में कंबल ओढ़ाकर लिटा देना चाहिए। उसको पानी, उसको पीने को गर्म दूध या चाय देना चाहिए। यदि फफोले पड़ गए हैं तो उनको फोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि वे तब तक नीचे की कोमल त्वचा की रक्षा करेंगे जब तक नई त्वचा नहीं आती, आ जाती है। रासायनिक पदार्थों से जलना। रासायनिक पदार्थों से जलना बहुधा अत्यधिक गंभीर होता है तथा इसके परिणाम स्वरूप शरीर पर गहरे निशान बन जाते हैं। आइए उपचार देखते हैं। रासायनिक पदार्थों से जलने पर तुरंत ही शरीर से कपड़े उतार कर जले हुए भाग को पानी से अच्छी तरह धोना चाहिए। यदि संभव हो तो जले हुए भाग पर कई मिनट तक बार बार पानी डालना चाहिए। तेजाब, अम्ल या एसिड से जलना। तेजाब से जलना अत्यधिक गंभीर होता है। ये जिस स्थान पर गिरता है उसे तुरंत जला देता है। उपचार। यदि शरीर के किसी भी भाग पर तेजाब गिर पड़े तो उस भाग को तुरंत अमोनिया के घोल से धोना चाहिए। यदि यह ध्यान रख रहे कि पानी से कभी नहीं धोना चाहिए। बिजली से जलना। प्रायः बिजली के का करंट लगने पर व्यक्ति जल जाता है।
एसी विद्युत धारा का करंट अधिक आघात, अधिक घात, घातक होता है। इससे व्यक्ति की मृत्यु होने की भी संभावना रहती है, परंतु घरों में जो बिजली प्रयुक्त होती है वह डीसी विद्युत धारा होती है। इससे करंट लगने पर झटके के साथ व्यक्ति दूर गिरता है और उसका शरीर झनझनाने लगता है। आइए अब इसका उपचार देखते हैं। सर्वप्रथम बिजली के मेन स्विच को बंद कर देना चाहिए। इसके पश्चात करंट लगे व्यक्ति को छुड़ाने के लिए हाथों में रबड़ के दस्ताने पहनकर लकड़ी की सहायता से छुड़ाना चाहिए। घायल व्यक्ति को कंबल ओढ़ाकर लकड़ी के तखत पर लिटाना चाहिए। करंट लगने लगे भाग पर जलन को कम करने के लिए मरहम लगाना चाहिए। नंबर चार, यदि दम घुट दम घुट रहा हो तो कृत्रिम श्वास देनी चाहिए। नंबर पाँच, रोगी को गर्म दूध या चाय देना चाहिए। रोगी को सदमे से बचाने के लिए उसे सांत्वना दी जानी चाहिए। अधिक जलने की स्थिति में प्राथमिक चिकित्सा के अंतर्गत के उपरांत रोगी को डॉक्टर के पास अथवा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तुरंत पहुंचाना चाहिए। निर्जलीकरण, पानी जीवन का आधार है। हमारे शरीर में लगभग पचहत्तर प्रतिशत पानी होता है। यदि किसी कारणवश शरीर में इसकी कमी हो जाती है तो इसे निर्जलीकरण कहते हैं। हमारे शरीर में निर्जलीकरण की स्थिति बार बार दस्त होने एवं उल्टी होने के कारण होती है। लक्षण: शरीर कमज़ोर हो हो जाना, हाथ पैर का ठंडा होना, थकान महसूस करना, किसी कार्य को करने की इच्छा ना होना, प्यास लगना। उपचार क्या है बच्चों, देखते हैं। एक चम्मच जीवन रक्षक घोल को पानी, एक गिलास पानी में डालकर कई बार पिएं। अगर घर में जीवन रक्षक घोल तुरंत उपलब्ध ना हो तो एक गिलास पानी में एक चम्मच चीनी और एक चुटकी नमक मिलाकर पिलाएँ। रोगी को एक एक करके चम्मच एक एक चम्मच घोल को कई बार सेवन करने से विशेष लाभ मिलता है। सिर में चोट का लगना। कभी कभी सिर के बाल गिरने अथवा किसी कारण से सिर में चोट लगने पर सिर की हड्डी टूट जाती है। सिर की हड्डी टूटने से प्रायः व्यक्ति बेहोश हो जाता है। इसके साथ साथ कभी कभी मस्तिष्क को भी हानि हो जाती है। आइए बच्चों, उपचार देखते हैं। ऐसी स्थिति में निम्नलिखित उपचार करने चाहिए। नंबर एक, घायल व्यक्ति को कुर्सी पर बैठाना चाहिए जिससे उसका सिर ऊपर और ऊपर की ओर उठा रहे। सिर को नीचे, सिर को एक ओर घुमा देना दे, यदि कान से रक्त बह रहा है तो उसे नीचे की ओर कर दें। किसी साफ कपड़े को ठंडे पानी में भिगोकर घायल व्यक्ति के सर पर रखना चाहिए। रोगी के कपड़े ढीले कर देने चाहिए। यदि व्यक्ति बेहोश है तो बेहोशी दूर करने का प्रयत्न करना चाहिए। घायल को निगरानी में रखें तथा उसे उठाने, उसे उठने एवं खड़ा न होने दें। तुरंत डॉक्टर की सहायता उपलब्ध कराएँ। हड्डी का टूटना। दुर्घटना होने पर शरीर में घाव हो सकता है, शरीर की हड्डी टूट सकती है अथवा उनके जोड़ उतर सकते हैं। कभी कभी साधारण रूप से चलते चलते अथवा सीढ़ी से उतरते समय पैर मुड़ जाता है अथवा मोच आ जाती है। खेल कूद में अनेक कार्यों को करते हुए आकस्मिक दुर्घटना आदि के कारण शरीर की मजबूती तथा चलने फिरने के लिए असुविधा देने वाले कंकाल तंत्र की सुविधा देने वाले कंकाल तंत्र की एक या कुछ हड्डियाँ अपने स्थान से जब हट जाती हैं तो उस, इसे मोच आना कहते हैं। यदि कोई हड्डी टूट या चटक जाती है तो इसे हड्डी का टूटना कहते हैं। आइए जानें कि हड्डी की टूट कितने प्रकार की होती है। नंबर एक, साधारण टूट। इस प्रकार की अस्थि भंग में अस्थि टूटी, टूटती अवश्य अवश्य है, किंतु अपने स्थान पर ही रहती है। टूटी हुई अस्थि के पास मांसपेशियों में सूजन आ जाती है, घाव नहीं होता है। इसी हड्डी, इसी हड्डी टूट को फ्रैक्चर कहते हैं। नंबर दो, पचड़ी टूट। इस प्रकार की टूट खतरनाक होती है। इस प्रकार की हड्डी टूट में हड्डी के सिरे एक दूसरे में घुस जाते हैं। संयुक्त टूट, इस प्रकार की हड्डी टूट में हड्डी के टूटे सिरे त्वचा के, त्वचा को फाड़कर बाहर आ जाते हैं। इसी, इसे कुली टूट भी कहा जाता है। कच्ची टूट, इस प्रकार की टूट में हड्डी टूटती नहीं, लाचक, लचक जाती है। यहाँ यह बच्चों की हड्डी में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी होने के कारण होती है।